या फिर करना चाहते हैं?
चलो स्टार्ट कर दो।
सोचिए कि आप नए पैटर्न की पजल्स को एक बार में ही पढ़ के बना ले और दोबारा क्वेश्चंस आपको पढ़ने की जरूरत ही ना पड़े।
हाँ स्टार्ट कर दो क्योंकि बहुत क्वेश्चन है मेरे, क्वेश्चन ज्यादा
पैराजम्बल्स में आपको सेंटेंसेस को बार बार ना पढ़ना पड़े और कुछ शॉर्टकट्स के थ्रू आप सेंटेंसेस को लिंक कर पाओ तो आपका क्वेश्चन आधे टाइम में ही सॉल्व हो जाएगा।
<coughs> मेरे स्क्रीन पे कमेंट ला दो।
और अगर आप चाहते हैं कि लेटेस्ट डीआई और मिसलेनियस क्वेश्चन अब आपको परेशान ना करें, साथ ही साथ आपकी कैलकुलेशन भी आसानी से हो जाए,
हम्म
तो आज ही जुड़े अपने परिवार bankpur by exampur से।
तो आज ही जुड़े अपने परिवार bankpur by exampur से।
क्या आप कर रहे हैं बैंकिंग एग्जाम्स की तैयारी या फिर करना चाहते हैं?
सोचिए कि आप नए पैटर्न की पजल्स को एक बार में ही पढ़ के बना ले और दोबारा क्वेश्चंस आपको पढ़ने की जरूरत ही ना पड़े।
पैराजम्बल।
नमस्कार साथियों, मैं piyush raghuvanshi आप सभी का स्वागत करता हूं Bankpur के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। तो भाई हम हैं exampur कलम से क्रांति। तो सुबह के सात बज चुके हैं और आपके piyush sir यहां पर आ चुके हैं आपको दिन भर के महत्वपूर्ण खबरों से रूबरू कराने के लिए। बिल्कुल आप लोग यहां पर फटाफट जुड़ते जाइए, सेशन को शेयर करना शुरू कर दीजिए दोस्तों, क्योंकि आज हम लोग बहुत ही मजेदार और शानदार क्वेश्चन करने वाले हैं। रोज सात बजे ये क्लास होती है दोस्तों डेली करंट अफेयर की, और उसके बाद ग्यारह बजे होती है सिक्स मंथ करंट अफेयर की क्लास। सिक्स मंथ करंट अफेयर की क्लास होती है और बेस्ट 200 प्लस करंट अफेयर उसमें हम लोग लेके चल रहे हैं आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, जो भी आपके अक्टूबर नवंबर दिसंबर में एग्जामिनेशन होने वाले हैं। और उसके बाद चार बजे आपकी बैंकिंग की कॉन्सेप्ट क्लास भी मैं लेकर आता हूं इसी Bankpur चैनल पे। तो फटाफट इसे सब्सक्राइब कर लीजिए जितने लोग नए जुड़ रहे हैं। और भाई भूले बिसरे जितने दोस्त हैं ना, जो याद कर रहे हैं, जो खोज रहे हैं, उनके लिए आप बस मदद कर दीजिए कि लिंक को कॉपी कीजिए, सभी जगह शेयर कर दीजिए दोस्तों। पिछले एक दो दिनों से दो अक्टूबर की वजह से सेकेंड ईयर हम लोग के पूरे हुए थे, उस सेलिब्रेशन की वजह से संडे की वजह से क्लासेस नहीं हो पाई थी दोस्तों। तो भाई आज का सेशन इसलिए भी इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि तीन दिन के करंट अफेयर की निचोड़ आज हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं। तीन दिन के करंट अफेयर की निचोड़ हम लोग करने वाले हैं। बिल्कुल रोहित, अवंतिका, ममता, वंदना, राजा राज, इसे ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाइए दोस्तों। लाइक करिए, शेयर करिए और अपने सेशन में यहाँ पर शुरू हो जाते हैं हम लोग। <clears throat> सबसे पहले आ, पहला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। पहला क्वेश्चन ये रहा, किस राज्य ने राज्य में सड़क की मरम्मत के लिए पथ श्री अभियान पथ श्री अभियान योजना शुरू की है? किस राज्य ने सड़क की मरम्मत के लिए पथ श्री अभियान योजना शुरू की है?
भाई मेरा टास्क बार खो गया था तो मैंने उसे पा लिया है। तो बिल्कुल यहां पर सड़क की मरम्मत के लिए पथश्री अभियान योजना शुरू की है किसने दोस्तों? तो बिल्कुल उस सरकार का नाम है वेस्ट बंगाल, यानी कि पश्चिम बंगाल की ममता दीदी ने इसे शुरू किया। पश्चिम बंगाल की ममता दीदी ने शुरू किया। बिल्कुल सही आंसर है, बिल्कुल राइट आंसर है। गुड मॉर्निंग जिया, <clears throat> ज्योति, सुनील, सभी लोगों को भाई गुड मॉर्निंग। बहुत सारे क्वेश्चन हैं आज, क्योंकि दो तीन दिन के पूरे करंट अफेयर हम लोग के निचोड़ हैं यहाँ पर। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने 1 सितंबर को पथ मरम्मत अभियान की शुरुआत की, जहां राज्य भर में 12,000 किलोमीटर की सड़कों के 7,000 से अधिक हिस्सों की मरम्मत की जाएगी। तो ये पथश्री अभियान शुरू किया गया है। कोरोना के फेज में सारे सड़कें ऐसे ही अधूरी रह गई, आ, बारिश में भी खराब हो गई, कोई बनाने वाला नहीं था। तो अब मजदूर वापस से काम पे लौट चले हैं, सभी कोरोना के साथ साथ मिल करके अब जंग को लड़ रहे हैं, अब उनसे भाग नहीं रहे हैं। तो बिल्कुल यहाँ पे पथश्री अभियान की शुरुआत हो गई। अगला क्वेश्चन, थावरचंद गहलोत ने शेड्यूल कास्ट के लिए वेंचर कैपिटल फंड के तहत असीम नामक एक पोर्टल लॉन्च किया है। असीम को ई लॉन्च किया है। इस असीम का फुल फॉर्म क्या है या असीम में ए क्या है दोस्तों, अगर यहां पे देखा जाए तो बहुत इंपॉर्टेंट बनेगा, बहुत इंपॉर्टेंट बनेगा दोस्तों। तो क्या है ये, फटाफट बताएंगे आप लोग कि इसमें हमारा फुल फॉर्म में असीम में ए क्या है, और फिर हम लोग डिटेल न्यूज़ भी देखेंगे, हर न्यूज़ के हम लोग डिटेल न्यूज़ भी देखेंगे, तो हम लोग की सारी चीज़ें क्लियर भी होती चलेंगी। तो बिल्कुल यहाँ पर अंबेडकर है, अंबेडकर साहब हमेशा शेड्यूल कास्ट के लिए लगे रहते थे, शेड्यूल कास्ट को पढ़ाने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए, समाज में व्यापार करने के लिए, हर चीज़ के लिए आगे करते हैं। वेंचर कैपिटल होता है जो कंपनियां, नई कंपनियां शुरू होती हैं, उनकी जो मदद करती हैं कंपनियां, वो वेंचर कैपिटल कहलाती हैं, वेंचर कैपिटलिस्ट कहलाती हैं दोस्तों। तो बिल्कुल यहाँ पर आंसर आपका अंबेडकर साहब आ रहा है। ये पूरी न्यूज़ देखते हैं।
केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री, सबसे पहले तो सोशल जस्टिस और एम्पावरमेंट मिनिस्टर कौन है? थावरचंद गहलोत ने अंबेडकर सामाजिक नवाचार और उष्मायन मिशन, असीम का फुल फॉर्म यहां पे देखिए, देख सकते हैं हम लोग कि असीम का फुल फॉर्म है Ambedkar social innovation and incubation mission. तो असीम का क्या फुल फॉर्म है? Ambedkar social innovation and incubation mission under venture capital fund for schedule caste. तो भाई बिल्कुल यहां पर शेड्यूल कास्ट के लिए वेंचर कैपिटल फंड के तहत इसे ई लॉन्च किया गया है, जिसका उद्देश्य है उच्च शिक्षण संस्थानों में पढ़ रहे शेड्यूल कास्ट छात्रों के बीच नवाचार और उद्यम को बढ़ाना। नए टेक्नोलॉजी बिजनेस में ये जो जाना चाहते हैं, जो नए बिजनेसमैन हैं, नए बच्चे हैं या स्टूडेंट्स हैं, उनको उस ओर बढ़ाना और उनके छोटे से बिजनेस को मदद करना और एक बड़े बिजनेस की ओर वहां पे प्लांटेशन करना, वृक्षारोपण करना, उसे बड़ा बनने में मदद करना। अगला प्रश्न है, जल शक्ति मंत्री द्वारा प्रस्तुत 2020 स्वच्छ भारत पुरस्कार में स्वच्छ सुंदर सामुदायिक शौचालय, स्वच्छ सुंदर सामुदायिक शौचालय श्रेणी के तहत किस राज्य को राज्य स्तर पर प्रथम स्थान दिया गया है? किस राज्य को राज्य स्तर पर प्रथम स्थान दिया गया है दोस्तों? फटाफट बताइएगा। तो बिल्कुल यहां पर आपका क्या उत्तर बनता है कंप्यूटर महोदय? गुजरात को यहां पर राज्य स्तर पर प्रथम स्थान दिया गया, लेकिन अलग-अलग स्तर पर देखा जाए किसे किसे क्या मिला है तो डिटेल न्यूज हमें जाननी पड़ेगी। और डिटेल न्यूज यहां पर हम लोग देखें तो केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने स्वच्छ और भारत पुरस्कार 2020 विशेष रूप से पेयजल और स्वच्छता श्रेणियों के तहत प्रस्तुत किया। स्वच्छ सुंदर सामुदायिक वर्ग के तहत गुजरात को गुजरात को राज्य स्तर पर, गुजरात को राज्य स्तर पर दोस्तों, राज्य स्तर पर गुजरात को प्रथम स्थान दिया गया, जहां तमिलनाडु के तिरुनेलवेली को, तिरुनेलवेली कहां? तमिलनाडु के तिरुनेलवेली को जिला स्तर पर यानी डिस्ट्रिक्ट लेवल पर स्वच्छता का पुरस्कार मिला है। और तमिलनाडु के ही चिन्ननूर गांव, चिन्ननूर गांव को गांव स्तर पर, ग्राम पंचायत स्तर पर शीर्ष स्थान मिला है। और वहीं मध्य प्रदेश के उज्जैन जिले के खाचरौद ब्लॉक को ब्लॉक स्तर पर पहला स्थान मिला है। ब्लॉक स्तर पर मध्य प्रदेश के उज्जैन का खाचरौद ब्लॉक आएगा।
गांव के स्तर पर, ग्राम पंचायत स्तर पर चिननूर गांव आएगा तमिलनाडु का। डिस्ट्रिक्ट स्तर पर तमिलनाडु का तिरुनेलवेली आएगा, राज्य स्तर पर गुजरात आएगा दोस्तों। तो बिल्कुल बहुत ही इंपॉर्टेंट है यहां पर, बिल्कुल यहां पे दोनों में है ज्योति, इंग्लिश और हिंदी दोनों में है, इंग्लिश और हिंदी दोनों में है। आपने यहाँ पे देखा नहीं, यहाँ पे इंग्लिश में भी दिया हुआ है आपके पढ़ने के लिए, जिसकी पीडीएफ आप लोग को Bankpur टेलीग्राम पर भी हम लोग प्रोवाइड कराएंगे और Exampur ऐप पर भी आपको प्रोवाइड कराई जाएगी। How much amount has been allocated for a special refinance scheme launched by NABARD to support the government's WASH program for financial year 21? यानी कि वाश प्रोग्राम वित्त वर्ष 2021 के लिए सरकार के वाश कार्यक्रम का समर्थन करने के लिए नाबार्ड द्वारा शुरू की गई विशेष पुनर्वित्त योजना के लिए कितनी राशि आवंटित की गई है दोस्तों? 36 महीने में ये पैसे वापस करने, इसके लिए नाबार्ड रीफाइनेंस करेगा दोस्तों वाश प्रोग्राम में। नाबार्ड की अगर बात की जाए, नाबार्ड की अगर बात की जाए तो नाबार्ड का फुल फॉर्म होता है National Bank for Agriculture and Rural Development, जिसके हेड हैं इस समय गोविंद चिंताला राजुलू। गोविंद चिंताला राजुलू इस समय हेड हैं, गोविंद चिंताला राजुलू इसके हेड हैं। और ये संस्था का मुख्यालय मुंबई में है और इस आ, ये आई थी 12 जुलाई 1982, 12 जुलाई 1982 को नाबार्ड आई थी शिव रमन कमेटी के रिकमेंडेशन पर दोस्तों, शिव रमन कमेटी के रिकमेंडेशन पर आई थी, जो कि एक रीफाइनेंस एजेंसी है, यानी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को फाइनेंस करती है। तो ये रीजनल रूरल बैंकों, कोऑपरेटिव बैंकों को और कमर्शियल बैंकों को गांव की मदद करने के लिए, किसानों की मदद करने के लिए, रूरल डेवलपमेंट के लिए लोन प्रोवाइड करती है, रीफाइनेंस करती है, जिसके लिए कितने पैसे पुनर्वित्त योजना के लिए मिले हैं तो 800 करोड़ रुपए यहां पर आवंटित किए गए हैं। तो बिल्कुल यहां पर आंसर क्या आएगा, 800 करोड़ रुपए यहां पर आंसर आएगा। अगला प्रश्न है, with which country India holds Bongo Sagar naval exercise, यानी भारत किस देश के साथ बोंगो सागर नौसेना अभ्यास आयोजित करता है? भाई इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हमने यहाँ पर अब यहाँ से आज से रेगुलर क्लास चलेगी, अभी कोई छुट्टी नहीं है पूरा। और मैं अब यहाँ पे सैटरडे या संडे को आपको वीकली करंट अफेयर भी देना शुरू करूंगा और एक मंथली करंट अफेयर के भी सीरीज यहाँ पे हम लोग चलाने के लिए, बिल्कुल आप जैसे जैसे रिस्पॉन्स करते चलोगे वैसे वैसे हम लोग चलते। जैसे आपने बेस्ट 200 प्लस करंट अफेयर 11 बजे चलती है उसको बहुत प्यार दिया, अब उसी तरीके उसको भी आगे बढ़ाना है और इसको भी आगे बढ़ाना है दोस्तों। तो भारत किस देश के साथ बोंगो सागर नौसेना अभ्यास आयोजित करता है? तो देखिए आर्मी एक्सरसाइज से एक नंबर का क्वेश्चन आता है, तो आर्मी एक्सरसाइज से यहां पर क्वेश्चन पूछ सकता है, क्योंकि भाई इस समय बहुत ज़्यादा अभ्यास तो हो नहीं रहे कोरोना की वजह से, लेकिन जो दो देश कर रहे हैं वो तो हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं। तो भाई वो बांग्लादेश और भारत के बीच में बोंगो सागर नौसेना अभ्यास आयोजित होता है दोस्तों। तो बिल्कुल यहां पर अगर हम लोग इसकी डिटेल न्यूज देखा जाए तो क्या कहता है कि भारतीय नौसेना का दूसरा संस्करण, भारतीय नौसेना का दूसरा संस्करण बांग्लादेश नेवी द्विपक्षीय अभ्यास में बोंगो सागर 3 अक्टूबर 2020 को बंगाल की उत्तरी खाड़ी में शुरू होगा, बंगाल की उत्तरी खाड़ी में शुरू होगा। तो भाई आपको अपने piyush sir को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाना है, बस इसे शेयर करते चलना है। तो दो मिनट लगेगा, बस इसे शेयर कर दीजिए आप लोग, लिंक को कॉपी करके हर जगह पेस्ट कर दीजिए, अपने फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे तो खासकर। एचडीएफसी बैंक के CMO, chief medical marketing officer, CMO को हम लोग मेडिकल ऑफिसर एक्चुअली हम लोग पढ़ते हैं, तो यहाँ पे मुख्य विपणन अधिकारी हैं, चीफ मार्केटिंग ऑफिसर हैं एचडीएफसी के, जिन्हें दुनिया के सबसे प्रभावशाली सीएमओ की फोर्ब्स सूची में मान्यता दी गई है। और ये अकेली एक इंडियन कंपनी है जिसके किसी सीएमओ को इस फोर्ब्स की लिस्ट में आ, स्थान दिया गया है, जगह दी गई है। तो बिल्कुल यहां पर एचडीएफसी बैंक के सीएमओ कौन है, ये आप लोग को बताना है कि एचडीएफसी बैंक के सीएमओ कौन है मेरे प्यारे मित्रों, फटाफट बताइए। तो बिल्कुल यहां पर आंसर होगा रवि संथानम। तो रवि संथानम क्या है? रवि संथानम है एचडीएफसी बैंक के सीएमओ। एचडीएफसी बैंक जो मार्केट कैपिटलाइजेशन में रिलायंस इंडस्ट्री और टीसीएस के बाद तीसरे नंबर की सबसे ज्यादा मार्केट कैपिटलाइजेशन वाली कंपनी है, बाजार पूंजीकरण वाली कंपनी है तीसरे नंबर की, है ना। एचडीएफसी बैंक एचडीएफसी की एक सिस्टर कंसर्न है, एचडीएफसी एक अलग कंपनी है दोस्तों, एचडीएफसी एक अलग कंपनी है जो 1977 में आई थी, जिसने एचडीएफसी बैंक एक कमर्शियल बैंक शुरू किया जो आम जनता से पैसे लेने लगी। एचडीएफसी एक एनबीएफसी थी, एचडीएफसी बैंक एक कमर्शियल बैंक है जो 1994 में आया। हाउसिंग डेवलपमेंट फाइनेंस कॉरपोरेशन यहाँ पे एचडीएफसी तीसरे नंबर पे है तो एचडीएफसी पांचवें नंबर पे है, जिसमें चाइना के central bank People's Bank of China ने शेयर खरीदा था। पूरे देश भर में खलबली मच गई थी कि 1.01% शेयर इसमें चाइना ने खरीद लिया है। तो बिल्कुल बहुत ही प्रॉफिट देने वाली कंपनी है। आदित्य पुरी इसके क्या है? आदित्य पुरी इसके सीईओ हैं एचडीएफसी बैंक के।
लेकिन अभी जो है अपॉइंट हुए हैं शशिधर जगदीशन, जो आदित्य पुरी जी का स्थान लेंगे। ये अभी नए सीईओ एंड एमडी बने हुए हैं। हसमुख भाई पारिख की बात की जाए तो हसमुख भाई पारिख जो है फाउंडर थे, फाउंडर थे जिन्होंने एचडीएफसी बैंक को या एचडीएफसी को शुरू किया था। आईसीआईसीआई में एमडी रह चुके थे, आईसीआईसीआई बैंक से रिटायर होने के, ICICI ICICI industrial credit and investment corporation of India, जिसने आईसीआईसीआई बैंक शुरू किया था। आईसीआईसीआई में ये एमडी पोस्ट से रिटायर हुए थे और उसके बाद इन्होंने एचडीएफसी बैंक शुरू किया। तो आईसीआईसीआई को भी इन्होंने बुलंदियों पहुंचाया और एचडीएफसी बैंक इन्होंने स्टार्ट किया। ये फाउंडर थे हसमुख भाई पारिख और दीपक पारिख इस समय एचडीएफसी के चेयरमैन, एचडीएफसी बैंक के नहीं एचडीएफसी के चेयरमैन हैं। तो बिल्कुल यहाँ पे अगर कहा जाए तो एचडीएफसी बैंक की जो टैगलाइन है वो है we understand your world, we understand your world. चलिए दोस्तों यहाँ पे पूरी न्यूज़ देखते हैं। एचडीएफसी बैंक के मुख्य विपणन अधिकारी चीफ मार्केटिंग ऑफिसर रवि संथानम को दुनिया के सबसे प्रभावशाली सीएमओ की फोर्ब्स सूची में मान्यता दी गई है। उनतालीसवें नंबर पे उनकी रैंक है। वह किसी भारतीय कंपनी के एकमात्र सीएमओ हैं, एकमात्र सीएमओ है दोस्तों जिन्हें इस शानदार सूची में दिखाया गया है, इस फोर्ब्स लिस्ट में दर्शाया गया है। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय ऑनलाइन शूटिंग चैंपियनशिप के 10 मीटर एयर राइफल इवेंट में गोल्ड किसने जीता? अंतर्राष्ट्रीय ऑनलाइन शूटिंग चैंपियनशिप के 10 मीटर एयर राइफल इवेंट में गोल्ड किसने जीता? तो बिल्कुल यहां पर गोल्ड किसने जीता है 10 मीटर एयर राइफल में, फटाफट आपको बताना है। तो बिल्कुल यहां पे आंसर बनेगा विष्णु शिवराज पांडियन, विष्णु शिवराज पांडियन को मिला है। <clears throat> अगला प्रश्न, केंद्र ने 2022 तक किसानों की आय दुगनी करने की दिशा में किस आयोग की सिफारिशों को लागू करना शुरू कर दिया है? देखो, सरकार का हमेशा से एम रहा है कि 2022 तक किसानों की आय डबल हो जाए। उसके लिए अभी किसान बिल भी आया कि बीच में बिचौलिए हटा दिए जाए, है ना। सोलर ऊर्जा से, सौर एनर्जी से भी बिजली उत्पन्न करके वो ग्रिड को बेच सकते हैं, इसके लिए उनको सोलर पंप भी प्रोवाइड कराए गए। बाम्बू ट्रीज को पेड़ की कैटेगरी से ग्रास की कैटेगरी में लाया गया। बहुत सारी चीजें की जा रही है कि इसकी इनकम और भी तरीके से जनरेट हो। तो बिल्कुल यहाँ पर किसानों की आय दुगनी करने की दिशा में एक कमीशन बैठाया गया और अब उसकी सिफारिशों को लागू करना शुरू कर दिया गया। तो भाई वो कमीशन किसी एग्रीकल्चर स्पेशलिस्ट के ही अध्यक्षता में होना चाहिए। तो बिल्कुल M S Swaminathan, M S Swaminathan ji के अध्यक्षता में ये आयोग बनाया गया। और एम एस स्वामीनाथन बहुत बड़े कृषि वैज्ञानिक हैं।
इन्हें ही हमारे देश के हरित क्रांति का जनक कहा जाता है। स्वामीनाथन जी को भारत में गेहूं की उच्च उपज देने वाली किस्मों को पेश करने और आगे बढ़ने में उनकी भूमिका के लिए भारत में हरित क्रांति यानी ग्रीन रिवॉल्यूशन का फादर कहा जाता है, जनक कहा जाता है। वह M S Swaminathan research foundation के संस्थापक भी हैं और उनकी बताई गई कृषि दृष्टि भूख और गरीबी की दुनिया से छुटकारा दिलाती है। एम एस स्वामीनाथन जी के नाम से अवार्ड भी इस साल दिया गया है। तो एम एस स्वामीनाथन अवार्ड इस बार किसे दिया गया है, ये आप लोग का होमवर्क क्वेश्चन है, कमेंट में जरूर बताइएगा। कल के शो में मैं उनके कमेंट्स जो है शो करूंगा, आपके स्क्रीनशॉट में बताऊंगा कि जिसने बताया होगा एम एस स्वामीनाथन अवार्ड किसे मिला, उसे मैं यहाँ पे नाम लेके उसका स्क्रीनशॉट लेके सम्मानित जरूर करूंगा। तो बिल्कुल अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने म्यांमार सेना प्रमुख पर प्रतिबंध लगाए हैं? हाल ही में किस देश ने म्यांमार के सेना प्रमुख पर प्रतिबंध लगाए हैं? म्यांमार नेपिटा जिसकी राजधानी है और जिसकी करेंसी है क्यात, जिसकी करेंसी है दोस्तों क्यात। तो म्यांमार जिसका पुराना नाम बर्मा हुआ करता था दोस्तों, बर्मा जो भारत से ही अलग हुआ था, और एक बुद्धिस्ट कंट्री है बर्मा, बर्मा की कैपिटल रंगून हुआ करती थी। तो ये भाई बर्मा का नाम अब म्यांमार है। और म्यांमार में एक रखाइन राज्य था जहां रोहिंग्या मुस्लिम्स रहा करते थे। वहां पे जब सत्ता आई, लोकतंत्र आया, तो वहां पे उनको वोट देने का अधिकार नहीं दिया गया। फिर उनको अपने देश से भगाने लगा गया कि भाई भाग जाइए, आप लोग यहाँ पे बहुत असामाजिकता कर रहे हैं, ऐसा उनका। और बहुत गलत तरीके से वहाँ की सेना उसमें इन्वॉल्व हो गई उनको पलायन करने के लिए, उनको भगाने में। तो इसीलिए म्यांमार की सेना प्रमुख को भाई किसी देश ने सैंक्शन लगा दिया, प्रतिबंध लगा दिया है, उनके अकाउंट तक सीज हो गए, संपत्ति तक सीज हो गई, उनका वीजा भी नहीं मिलेगा उस देश में। तो भाई यहां पर देखा जाए तो आंसर क्या होगा? कंप्यूटर महोदय बता रहे हैं यूके होगा, यूनाइटेड किंगडम होगा दोस्तों। इस दे, आ, सवाल का उत्तर होगा यूनाइटेड किंगडम, यानी कि ब्रिटेन, इंग्लैंड ने ऐसा काम किया है, बोरिस जॉनसन की सरकार ने किया है। यूनाइटेड किंगडम ने रोहिंग्या और अन्य जातीय समुदायों के खिलाफ मानवाधिकारों के उल्लंघन में कथित संलिप्तता के लिए म्यांमार के सेना प्रमुख जनरल मिन आंग हांग और उनके डिप्टी सो इन विन, यानी कि उनके और उनके जो साथ में जो जो उप प्रमुख थे सो विन के खिलाफ प्रतिबंधों की घोषणा की है। यह प्रतिबंध से दो शीर्ष ज, सेना जनरलों की सभी संपत्तियां जब्त हो जाती हैं और यह उन्हें देश के लिए वीजा प्राप्त करने से भी रोकता है। और प्रेसिडेंट म्यांमार के इस समय कौन है? विन माइंट है। कौन है दोस्तों? विन माइंट है, विन माइंट है।
विन माइंट है म्यांमार के राष्ट्रपति और आपको करेंसी क्या है और राजधानी क्या है, नेपीटा। ठीक है, यूनाइटेड किंगडम की बात की जाए तो करेंसी है पाउंड स्टर्लिंग और राजधानी है लंदन। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। भारत और किस देश के बीच सीधी कार्गो फेरी सेवा शुरू हुई है? भारत और किस देश के बीच सीधी कार्गो फेरी सेवा शुरू हुई है? समुद्र के रास्ते जल्दी से जल्दी रेफ्रिजरेटेड चीजें, पेरिसेबल गुड्स, जल्दी से खराब होने वाली चीजें पहुंच जाएं, इसके लिए व्यवस्था बनाई गई है। मालदीव माले रुपया, मालदीव माले रुपया, मालदीव माले रुपया के साथ दोस्तों मालदीव को हम लोगों ने बहुत सारी मदद दी है। नौका में कोल्ड स्टोरेज की सुविधा भी है, यानी इस फेरी में कोल्ड स्टोरेज फैसिलिटी भी है, जो टूना मछली और अन्य समुद्री खाद्य पदार्थों के मालदीव से अधिक निर्यात की अनुमति देगा। जल्दी जल्दी टूना मछली आ जाएगी, तो ये व्यवस्था बना दी गई है। बिहार विधानसभा चुनाव के लिए विधा बिहार विधानसभा चुनाव के लिए निम्नलिखित में से किसे व्यय पर्यवेक्षक, व्यय पर्यवेक्षक के रूप में नियुक्त किया गया है, यानी कि एक्सपेंडिचर ऑब्जर्वर के रूप में चुना गया। वहां पे चुनाव होने वाले हैं, इसके लिए बहुत जरूरी है। बिहार असेंबली पोल्स होने वाले हैं, तो बिल्कुल किसे चुना गया है दोस्तों? तो यहां पर आंसर क्या होगा? बोथ ए एंड बी, यानी कि बी आर बालाकृष्णन और मधु महाजन, इन दोनों लोगों को चुना गया है दोस्तों, इन दोनों लोगों को चुना गया है, है ना। बहुत बढ़िया, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में नासा ने यानी अमेरिका ने अंतरराष्ट्रीय स्पेस स्टेशन के लिए एक सिग्नस अंतरिक्ष यान लॉन्च किया है। उस स्टेशन, अंतरिक्ष में स्टेशन होगा, वहां पे भेजने के लिए अंतरिक्ष यान लॉन्च किया है और उसका नाम एक भारतीय व्यक्तित्व, एक इंडियन पर्सनालिटी, एक इंडियन लेजेंड के नाम पर रखा गया है, जिन्होंने नासा में पहली भारतीय महिला अंतरिक्ष यात्री होने का भी गौरव प्राप्त किया था। वापस आते समय उनकी अंतरिक्ष यान दुर्घटनाग्रस्त हो गई थी और उनका निधन हो गया था। उन्हीं के नाम से वो अंतरिक्ष यान यहाँ पे भेजा जा रहा है। तो बिल्कुल आइए देखते हैं कल्पना चावला स्पेसक्राफ्ट, कल्पना चावला स्पेसक्राफ्ट नाम है कल्पना चावला। बिल्कुल सही जवाब यहाँ पर आ रहे हैं, बिल्कुल सही जवाब दिया है शिरीष ने, जिया ने, ज्योति ने, वंदना ने।
अवंतिका ने, इंडियन आर्मी ने और राजा राज ने। पीएम ने शिखर सम्मेलन रेज 2020 का उद्घाटन किया है, यह निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? देखो भाई, मैं, हमारे कोर्सेज भी आ गए हैं exampur ऐप पर, जिसमें मैं एक बजे से ढाई बजे तक रोज सिक्स मंथ के करंट अफेयर को डिटेल्ड में पढ़ा रहा हूँ। डिटेल्ड में मतलब रोज 120 क्वेश्चन। तो भाई वो आप लोग ज़रूर देख, एक बजे से ढाई बजे तक आप उसे ज़रूर ज्वाइन कर लें अगर आप आने वाले एग्जामिनेशन के लिए तैयारी कर रहे हैं। उसमें बैंकिंग अवेयरनेस की भी क्लास है साथ साथ में। तो पीएम ने शिखर सम्मेलन रेस 2020 का उद्घाटन किया, निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो बिल्कुल दोस्तों ये सोशल एम्पावरमेंट से रिलेटेड है। सोशल मजबूती दी जाए इसके लिए रेस का उद्घाटन किया गया है। Ministry of electronic and information technology, ministry of electronic and information technology और नीति आयोग, नीति आयोग मतलब national institution for transforming India, योजना आयोग की जगह, प्लानिंग कमीशन की जगह, 1 जनवरी 2015, इन दोनों लोगों ने मिलकर एक mega virtual summit on artificial intelligence, artificial intelligence कृत्रिम बुद्धिमत्ता, गूगल, एलेक्सा, सीरी, आप जो बोलते हो वो जवाब मिलता है, तो उसके थ्रू कैसे समाज को और बेहतरी की जाए, समाज को किस किस क्षेत्र में इस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का फायदा हो सकता है, उसके लिए एक पूरा मेगा वर्चुअल समिट रखा गया था। Race 2020 will be a global meeting of minds to exchange ideas and chart a course for using artificial intelligence for social transformation. कैसे समाज की बेहतरी के लिए इसका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज किया जाए, हेल्थ केयर में कैसे यूज किया जाए कि भाई जो भी बात हो आपने अपनी प्रॉब्लम बताए वहां से सॉल्यूशन आ जाए, किसी इंसान की जरूरत ना पड़े। अच्छा, इससे भी एम्प्लॉयमेंट कम हो सकता है। एग्रीकल्चर के क्षेत्र में किसानों की समस्याओं को, शिक्षा के क्षेत्र में बच्चों की, स्मार्ट मोबिलिटी के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का कहाँ कहाँ यूज हो सकता है, पेंडेमिक की तैयारी के लिए, महामारी के लिए कैसे यूज हो सकता है, तो इसके लिए पूरा का पूरा रेज प्रोग्राम जो है दोस्तों शुरू किया गया था। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। अपने अगला प्रश्न क्या कहता है? नौसेना निवेश समारोह 2020, नौसेना निवेश समारोह 2020 वेस्टर्न नेवल कमांड के लिए किस आईएनएस में आयोजित किया गया था? तो ये naval investiture ceremony 2020 for western naval command ये किस आईएनएस में आयोजित किया गया था? तो ये आईएनएस सिकरा में आयोजित किया गया था। किस में किया गया था? आईएनएस सिकरा में आयोजित किया गया था।
पश्चिमी नौसेना कमांड के लिए नौसेना जांच समारोह 2020 को 30 सितंबर 2020 को आईएनएस शिकारा में आयोजित किया गया था। आईएनएस शिकारा में आयोजित किया गया था। Vice admiral Ajit Kumar flag officer commanding in chief पश्चिमी नौसेना कमांड ने प्राप्तकर्ताओं को वीरता और विशिष्ट सेवा पुरस्कार दिए। एफओसी इन सी वेस्ट ने पिछले वर्ष में अपने योगदान के लिए चयनित इकाइयों को यूनिट साइटेशंस भी प्रस्तुत किए। अगला प्रश्न है, गांधी जयंती पर यानी 2 अक्टूबर पर स्वच्छ भारत मिशन शहरी के 6 साल का जश्न मनाने के लिए ministry of housing and urban affair ministry के लिए थीम क्या है? तो भाई ministry of housing and urban affair minister कौन है? श्री हरदीप सिंह पुरी हैं। श्री हरदीप सिंह पुरी सरदार जी जो पंजाब से लड़े थे लेकिन जीत नहीं पाए, तो यूपी से राज्यसभा के कोटे से मंत्री बने हैं और यही नागरिक उड्डयन मंत्री भी हैं। सिविल एविएशन मिनिस्टर भी श्री हरदीप सिंह पुरी जी हैं, यूपी से लेकिन आते हैं, ये बात हमें याद रखनी है। तो बिल्कुल यहाँ पर आंसर क्या होगा? स्वच्छता के छः साल बेमिसाल। स्वच्छता के छः साल बेमिसाल 2014 में शुरू हुआ था 2 अक्टूबर को जो मुहिम, आज 2020 हो गए तो छः साल हो गया। तो इसी को स्वच्छता के छः साल बेमिसाल इन्होंने रखा था इसका। आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय स्वच्छ भारत मिशन शहरी के छठी वर्षगांठ 2 अक्टूबर 2020 को स्वच्छता के छह साल बेमिसाल नामक एक वेबिनार का आयोजन करके मना रहा है। वेबिनार मतलब इस समय सब कुछ ऑनलाइन ही मीटिंग चल रही है, तो जो भी सबमिट हो रही है सब ऑनलाइन हो रही है। यह दिन महात्मा गांधी की एक सौ इक्यानवीं जयंती भी है। मिशन के तहत पिछले छह वर्षों की उपलब्धियों का जश्न मनाने के लिए साथ साथ राज्यों, शहरों और साझेदार संगठनों द्वारा अनुभव साझा करने पर भी केंद्रित रहा। महात्मा गांधी जी को स्वच्छता बहुत पसंद थी। वो कहते थे कि भाई स्वच्छता रखनी चाहिए अपने आसपास, तो उन्हीं को अच्छा यही एकमात्र योजना है स्वच्छ भारत मिशन जो भारत सरकार के सभी नए नोटों पर ये योजना की आपको झलक दिखती है। तो कौन सा योजना नोटों पर दिखती है? स्वच्छ भारत मिशन। हाल ही में किस मंत्रालय ने गुड समरिटन्स की सुरक्षा के लिए नियमों को अद्यतन किया है, यानी कि नियमों में और कड़ाई की है, गुड समरिटन्स को और ज्यादा अधिकार देने वाला ये कानून आया है। गुड समरिटन्स कौन है? एक नेक आदमी जो कभी सड़क पे किसी का एक्सीडेंट हो जाती है तो वो उसे बचाने के लिए उसे हॉस्पिटल ले जाता है। लेकिन कई बार ऐसे अच्छे लोग, सीधे लोग पुलिस के केस में फंसने के डर से कभी-कभी मदद नहीं भी करते हैं। तो गुड समरिटन्स को प्रताड़ित न किया जाए, परेशान न किया जाए, इसके लिए ministry of road transport and highway ने नियमों को और कड़ा बता दिया है, कड़ा कर दिया है। तो सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने जीएसआर पांच सौ चौरानवे ई के गुड सेमेरिटन की सुरक्षा के लिए नियम प्रकाशित किए हैं। नियम गुड सेमेरिटन्स के अधिकारों के लिए प्रदान किए गए हैं, जिसमें यह शामिल है कि एक गुड समरिटन के अधिकार नियमों में विस्तृत होंगे। उनके साथ धर्म, राष्ट्रीयता, जाति या लिंग के आधार पर किसी भी तरीके का भेदभाव नहीं किया जाएगा, सम्मानजनक व्यवहार किया जाएगा। पुलिस के द्वारा उनका नाम भी गुप्त रखा जाएगा, डिस्क्लोज नहीं किया जाएगा, पुलिस के द्वारा परेशान भी नहीं किया जाना चाहिए। अगला प्रश्न है, who has been appointed as the secretary of the Ministry of Labour and Employment? श्रम और रोजगार मंत्रालय के सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? श्रम और रोजगार मंत्रालय के सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों इसमें पीयूष सर आपके पढ़ा रहे हैं तो भाई ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंचे कि भाई पीयूष सर यहाँ पे पढ़ा रहे हैं सुबह के सात बजे का जो करंट अफेयर है, क्योंकि सबसे ज़्यादा तो सेम मंथ के ही करंट अफेयर एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, लास्ट टू से तीन मंथ के बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो बिल्कुल यहाँ पर आंसर देखा जाए तो अपूर्वा चंद्रा यहाँ पर आंसर होगा। क्या आंसर होगा? सचिव यानी सेक्रेटरी जो उस मंत्रालय का सबसे उच्च अधिकारी होता है वो अपूर्वा चंद्रा चुने गए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अटल टनल का तीन अक्टूबर को उद्घाटन कर दिया इन्होंने। अटल सुरंग को दो महत्वपूर्ण स्थानों को जोड़ने का काम कर रही है। अटल टनल दो स्थानों को जोड़ने का काम कर रही है। तो बिल्कुल ये हिमाचल प्रदेश में रोहतांग पास के पास से ये सुरंग बनाई गई थी। इसको बनाने में भी बड़ा मेहनत लगी, बहुत मेहनत लगी, पानी भर जाया करता था एकदम। ये समझ लीजिए सर्किल में एक हाफ सर्किल की तरह बनाया गया है, बहुत दिमाग लगा है इंजीनियरों का। तो बिल्कुल यहाँ पर आंसर बनेगा मनाली। मनाली से ये लाहौल स्पीति को जोड़ देगा, जहाँ पे ये पूरा रास्ता ब्लॉक रहता था। कहीं ना कहीं लद्दाख तक पहुँचने का एक बहुत बढ़िया एक रास्ता बन जाएगा। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी रोहतांग में अटल सुरंग का उद्घाटन करेंगे। अटल टनल दुनिया की सबसे लंबी हाईवे टनल है। नाइन पॉइंट दुनिया की, याद रखिएगा, हाईवे टनल है दुनिया की सबसे लंबी, दुनिया की सबसे लंबी हाईवे टनल है, हाईवे पर है। 9.02 किलोमीटर लंबी सुरंग मनाली को पूरे साल में लाहौल स्पीति घाटी से जोड़ती है। इससे पहले घाटी में हर साल लगभग छह महीने तक भारी बर्फबारी के कारण ये रास्ता कट जाता था, ये रास्ता कट जाता था। तो बहुत महत्वपूर्ण है, सामरिक दृष्टि से भी बहुत महत्वपूर्ण है। इसरो का नया मिशन जो कि शुक्र पर किस वर्ष में शुरू किया जाएगा? इसरो का नया मिशन शुक्र ग्रह के लिए जाने वाला है। इसरो का मिशन जैसे 2022 में दोस्तों हम लोग का गगनयान मिशन जाने वाला है, वैसे ही शुक्रयान वाला मिशन कब जाने वाला है? तो शुक्रयान का मिशन जाएगा 2025 में।
ठीक है, मैं ही तो ऐसे करता हूं तभी तो आंसर आता है। <laughs> तो भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो 2025 में अपने फ्रांसीसी अंतरिक्ष agency CNES the space centre for space studies की भागीदारी के साथ अपने शुक्र मिशन को शुरू करने के लिए पूरी तैयार है। देखिए डिटेल में न्यूज इसलिए ले आता हूं कि इससे एक अगर और क्वेश्चन बन रहा हो तो और जो भी क्वेश्चन बन रहा है इंपॉर्टेंट वो कवर हो जाए। जैसे यहां से एक क्वेश्चन बन सकता है कि इसरो जिसका मुख्यालय बेंगलुरु में है, श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से जो अपने स्पेस में सैटेलाइट भेजा करता है, जिस इसरो के पहले हेड जो है हमारे विक्रम साराभाई थे, जिनके नाम पे विक्रम लैंडर था जो लापता हो गया चंद्रयान से, जिसके हेड है इस समय के सिवन साहब। तो भाई इसरो के स्टैटिक फैक्ट तो हम लोग जानना जरूरी है, लेकिन यहां पर न्यूज क्या बनेगा कि शुक्र मिशन के लिए हमें कौन सा देश मदद कर रहा है या किस देश की जो है कि अंतरिक्ष एजेंसी हमें मदद कर रही है। तो यहाँ पे हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट एक दूसरा क्वेश्चन बनेगा वो तो फ्रांस बनेगा कि फ्रांस हमारी मदद कर रहा है। जैसे गूगल गगनयान के लिए फ्रांस और रशिया दो हमारे देश मदद कर रहे हैं, उसी तरीके से शुक्र मिशन के लिए कौन मदद कर रहा है? फ्रांस हमारी मदद कर रहा है। कौन मदद कर रहा है दोस्तों? फ्रांस हमारी मदद कर रहा है। अच्छा चलिए फटाफट बताइए कि अभी इसरो ने अभी एक लॉन्च पैड तो सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र में है ही, अभी एक और लॉन्च पैड उन्होंने शुरू किया है, एक आंध्र प्रदेश में है, बेंगलुरु तो कर्नाटक में जहां इसका हेडक्वार्टर है, आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में स्पेस में सैटेलाइट भेजते हैं ये पीएसएलवी से, जीएसएलवी से, और अभी एक तमिलनाडु के तुथुकोडी जगह पर भी एक लॉन्च कोड उन्होंने लॉन्च पैड उन्होंने लॉन्च किया है। Thank you, thank you Shri Sharma ji. भाई आपके लिए सुबह सुबह उठ के आते हैं, रात भर बैठ के कंटेंट बनाते हैं, करंट अफेयर तैयार करते हैं, तो भाई सब आप ही के लिए है। आप लोग इसे अगर मेहनत को अगर आगे बढ़ाएंगे तो हमें भी अच्छा लगेगा। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अगर आप जोड़ेंगे इसमें, इस मुहिम में दोस्तों, तो हम भी इस और ज़्यादा मन से, और ज़्यादा तल्लीनता से, और ज़्यादा जोशो खरोश के साथ रोज़ आपको ऐसे ही अच्छे अच्छे स्टैटिक फैक्ट भी ला कर देते रहेंगे। हाल ही में किन देशों को नागरिक उड्डयन मंत्रालय के हवाई बबल में शामिल किया गया है दोस्तों? तो याद रखिए कि इस समय जिस देश के साथ हमें मिल रही है परमिशन, उसी देश को हम परमिशन दे रहे हैं, इसे हवाई बबल कह रहे हैं कि भाई तुम अपने नियम बता दो, हम अपने नियम बता दें, हम लोग आपस में उड़ान शुरू करते हैं। और जिन देशों में प्रतिबंध हमारे पे लगा दिया, हमने उसके ऊपर भी लगा दिया। तो ये हवाई जो बबल है, ये जो एयर ट्रांसपोर्ट बबल है, ये बहुत सारे देशों के साथ, हमारे फ्रांस के साथ, जर्मनी के साथ, यूएस के साथ, यूके के साथ, बहुत सारे देश हमारे जो है इसमें अब जो है हवाई बबल में भारत को मान्यता दे रहे हैं, भारत भी उनको मान्यता दे रहा है। तो यहाँ पर केन्या भी है, भूटान भी है, कनाडा भी है, अफगानिस्तान भी है, बहरीन भी है, बहुत सारे देश हैं। तो बिल्कुल यहाँ पर आंसर बनेगा यहाँ पर ऑल ऑफ the above. क्या आंसर बनेगा? All all of the above, ठीक है, ऑल ऑफ the above. चलिए, हाल ही में किस भारतीय राज्य ने कोविड 19 परीक्षणों का एक करोड़ का लक्ष्य प्राप्त कर लिया है? यानी उसने एक करोड़ लोगों की टेस्टिंग कर ली है। भाई जिसके पास आबादी होगी वही तो ज्यादा होगा। तो भाई यूपी की आबादी इतनी है कि अगर उसे राष्ट्र घोषित कर दिया जाए तो दुनिया का पांचवा सबसे बड़ा देश बन जाएगा दोस्तों, दुनिया का सबसे बड़ा देश। अगर देखा जाए चाइना पहले नंबर पे आबादी में, दूसरे नंबर पे इंडिया है, तीसरे नंबर पे यूएसए है, चौथे नंबर पे इंडोनेशिया है, पांचवें नंबर पे ब्राजील है। ब्राजील से ज़्यादा आबादी यूपी की है, तो पांचवें नंबर पे हो जाएगा कि नहीं यूपी। तो उत्तर प्रदेश यहाँ पर सही आंसर है, जिन्होंने एक करोड़ का लक्ष्य पूरा कर लिया। योगी आदित्यनाथ जहाँ के मुख्यमंत्री हैं और राज्यपाल यानी गवर्नर है आनंदीबेन पटेल, जो लालजी टंडन जी के निधन के या बीमारी के बाद से ही मध्य प्रदेश का भी अतिरिक्त प्रभार संभाल रही हैं। Uttar Pradesh has become the first state in the country to undertake take over one crore COVID nineteen test. किस रेलवे जोन ने, किस रेलवे जोन ने महिलाओं की सुरक्षा में सुधार के लिए ऑपरेशन माई सहेली शुरू किया है? किस रेलवे जोन ने महिलाओं की सुरक्षा में सुधार के लिए ऑपरेशन माई सहेली शुरू किया? चलिए अभी रेलवे का एग्जाम भी आने वाला है, तो यहाँ से एक मैं आपको होमवर्क और देता हूँ कि हमारे देश में इस समय वर्तमान में कितने रेलवे जोन हैं, कितने रेलवे जोन है ये आप लोग को बताना है दोस्तों। तो किस रेलवे जोन ने महिलाओं की सुरक्षा में सुधार के लिए ऑपरेशन माई सहेली शुरू किया है? तो बिल्कुल यहां पर आंसर बनेगा साउथ सेंट्रल रेलवे। क्या बनेगा? South eastern railway. South eastern, क्योंकि भाई पूर्वी भारत से ये पूरा अभियान चल रहा है। ऑपरेशन माई सहेली महिला यात्रियों को मूल स्थान से गंतव्य तक ले जाने के लिए सुरक्षा प्रदान करेगी, जिसे तीन ट्रेनों में अभी शुरू किया जा रहा है पायलट मोड में। पायलट मोड मतलब एक्सपेरिमेंटल मोड में। भाई यहाँ पे उन महिलाओं की जो पूरी की पूरी सीट की ट्रैकिंग की जाएगी कि कहाँ कहाँ महिलाएं हैं, फिर उनको सुरक्षा प्रदान किया जाएगा और उनके साथ एक फ्रेंडली व्यवहार होगा, सुरक्षा मिलेगी उनको। तो ये ऑपरेशन माई सहेली शुरू किया गया है कहाँ कहाँ पे? हावड़ा यशवंतपुर दुरंतो स्पेशल में, हावड़ा अहमदाबाद स्पेशल में और हावड़ा मुंबई स्पेशल में, ये तीन जगह पर इसे शुरू किया गया है दोस्तों। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, operation Mai Saheli south eastern railway के द्वारा शुरू किया गया, साउथ ईस्टर्न रेलवे के लिए शुरू किया गया। तो ज़्यादातर देखिए तो हावड़ा से ही निकल रहे हैं, यानी कि पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता में ये हावड़ा स्टेशन है, जहां से ये तीनों ट्रेन निकल रही हैं अलग अलग जगह, ठीक है, अलग अलग जगह, एक मुंबई जा रही है, एक अहमदाबाद जा रही है। किस मंत्रालय ने अनुसूचित जातियों के लिए Ambedkar social innovation and incubation mission launch किया है? तो यहां असीम की बात फिर से आ गई है कि असीम जिसका फुल फॉर्म, असीम जिसका फुल फॉर्म है Ambedkar social innovation and incubation mission, कहीं ना कहीं एग्जाम में आ सकता है, अंबेडकर जी के नाम पर है। शेड्यूल कास्ट वाले लोगों को बिजनेस में आगे बढ़ाने के लिए है कि कैसे इंक्यूबेशन किया जाए, वेंचर कैपिटल फंड के थ्रू कैसे जो है अनुसूचित जाति को भी बिजनेस में आगे लाया जाए, तो बिल्कुल इनको कैसे जॉब क्रिएटर बनाया जाए। तो भाई इसके लिए असीम लॉन्च किया गया है। तो किस मिनिस्ट्री के द्वारा किया गया है, यहाँ पर यही तो प्रश्न है। तो यहाँ किस मिनिस्ट्री के द्वारा किया जा रहा है? Ministry of social justice and empowerment के द्वारा किया जा रहा है। दोस्तों किस मिनिस्ट्री के द्वारा किया जा रहा है? मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस और एम्पावरमेंट के द्वारा किया जा रहा है। तो आइए देख लेते हैं। Union minister for social justice and empowerment यानी सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री कौन है हमारे देश के? श्री थावर चंद्र गहलोत ने अंबेडकर सामाजिक नवाचार और उन्नयन मिशन यानी कि Ambedkar social innovation and incubation mission, incubation मतलब जब आप एक छोटे से एक चीज को जब आप सेते हैं, कहते कहा जाए कि एक अंडे को जिस तरीके से चूजे से फिर बड़ा एक पक्षी बनाते हैं, तो वो इंक्यूबेशन के लिए यानी छोटे से एक व्यापार को बड़ा व्यापार बनाने का जो मिशन है उसको वन वेंचर कैपिटल किसे कहते हैं? जब एक कंपनी एक छोटी कंपनी की मदद करती है फंड से, अपने विचार से, अपने अनुभव से, अपने सपोर्ट से, तो वेंचर कैपिटल फंड जो शेड्यूल कास्ट के लिए बनाया गया है कि इनको बिजनेस में आगे बढ़ाया जाए। अब the aim is to promote innovation and enterprise among SC student studying in higher education institute. तो हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट में जितने भी शेड्यूल कास्ट बच्चे पढ़ रहे हैं, इनको कैसे व्यापार के क्षेत्र में लाया जाए, इनको कैसे उद्यमी बनाया जाए, जब ये नौकरी ढूंढ रहे हैं इनको व्यापार करने में मदद करने के लिए यहाँ पर ये प्रोग्राम चलाया जा रहा है। Which bank launch the green tech initiative IBE note? क्या है नाम? IBE note. और कहीं ना कहीं इसी में छुपा हुआ है सब कुछ। IBE note to enable a total paperless working environment, यानी कुल कागज रहित कार्य वातावरण को, पेपरलेस यानी save tree save paper, environment friendly वातावरण को सक्षम करने के लिए किस बैंक ने green tech initiative, green tech मतलब एनवायरमेंट फ्रेंडली, Initiative IBE note launch किया है दोस्तों। तो आईबीई नोट किसने लॉन्च किया है? मैंने कहा है कि नाम में ही छिपा हुआ है, आईबी मतलब हो गया आपका इंडियन बैंक। और मैंने आपको ये भी बताया था कि जो भी बैंक इंडियन से स्टार्ट होते हैं दोस्तों, उनका हेडक्वार्टर चेन्नई में होता है, यानी कि मद्रास में होता है। तो चाहे आप इंडियन बैंक की बात कर लें और चाहे आप इंडियन ओवरसीज बैंक की बात कर लें, चाहे आप इंडियन बैंक की बात कर लें और चाहे आप इंडियन ओवरसीज बैंक की बात कर लें, ये दोनों कहाँ पर है? चेन्नई में है। ठीक है, तो बिल्कुल यहां पर आंसर क्या बनेगा? इंडियन बैंक आंसर बनेगा। अगला प्रश्न है, तो बिल्कुल एक बार इसे पढ़ लेते हैं पहले कि सरकारी बैंक इंडियन बैंक ने अपनी ई आई बी ई नोट सुविधा का अनावरण किया है, जिसका उद्देश्य एक पेपरलेस कामकाजी वातावरण प्रदान करना है और इस बदलाव को काफी बेहतर बनाना। इस पहल से कागज, छपाई और अन्य प्रशासनिक खर्चों पर कॉस्टिंग यानी लागत की बचत भी होगी, पर्यावरण भी अच्छा बनेगा। इंडियन बैंक के सीएमडी हैं पद्मजा चुंदुरु। पद्मजा चुंदुरु यहाँ पे सीएमडी हैं। सीएमडी का अपॉइंटमेंट बैंक बोर्ड ब्यूरो करता है, जिसके हेड हैं भानु प्रताप शर्मा जी। और बिल्कुल यहाँ पर हेडक्वार्टर है इंडियन बैंक की चेन्नई में। अगला प्रश्न है, which of the following has been appointed as the FTII governing council chairman by the ministry of information and broadcasting, यानी सूचना और प्रसारण मंत्री, सूचना और प्रसारण मंत्रालय द्वारा निम्नलिखित में से किसे एफटीआईआई गवर्निंग काउंसिल के अध्यक्ष में के रूप में नियुक्त किया गया? एफटीआईआई का, का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है दोस्तों? तो बिल्कुल यहां पर आंसर बनेगा शेखर कपूर जी को एफटीआईआई का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, किस राज्य ने हाल ही में डेनमार्क के साथ बिजली क्षेत्र में पांच साल के समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? दोस्तों शेयर करते चलिए, शेयर करते चलिएगा प्लीज दोस्तों, इसे शेयर जरूर करिएगा। आखिरी में सेशन के जो लोग यहाँ पे देख रहे हैं उसे शेयर करेंगे या अभी ही शेयर करके अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसे पहुंचाइएगा कि भाई पीयूष सर इतनी मेहनत कर रहे हैं तो हमें भी उनके लिए इतनी मेहनत कर देनी चाहिए कि उन्हें हर जगह तक हमें अपने दोस्तों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंचा देना चाहिए। ठीक है, तो बिल्कुल मैं भी करूंगा, आपको भी करना है। तो किस राज्य ने हाल ही में डेनमार्क के साथ बिजली के क्षेत्र में पांच साल के समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो भाई डेनमार्क के साथ किया है, किसी विदेश के साथ किया है, बिजली के लिए किया है, तो भाई हमारे लिए तो इंपॉर्टेंट बन जाता है उस राज्य का नाम। तो उस राज्य का नाम क्या है दोस्तों? गुजरात। गुजरात ने डेनमार्क के साथ टाई अप किया है, बिजली के लिए किया है, तो हमारे लिए क्या हो जाएगा? महत्वपूर्ण हो जाएगा। ये बात हमें याद रखनी होगी, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत जरूरी है।
किस राज्य ने ऑनलाइन पेंशन, किस राज्य ने ऑनलाइन पेंशन जमा करने और पेंशन की ट्रैकिंग के लिए कृतज्ञता योजना का शुभारंभ किया है? दोस्तों कृतज्ञता योजना किसके लिए शुरू किया है? बुजुर्ग लोगों की पेंशन को ऑनलाइन जमा करने और पेंशन की ट्रैकिंग के लिए कौन सा राज्य है जिसने कृतज्ञता योजना शुरू की है? तो बिल्कुल यहां पर आंसर बनेगा आसाम के सर्बानंद सोनोवाल जी, जिनको इस बार श्यामा प्रसाद मुखर्जी अवार्ड भी दिया गया था। श्यामा प्रसाद मुखर्जी अवार्ड दिया, इनकी बहुत सारी योजनाएं अच्छी चलती हैं, दो से ज़्यादा बच्चों को ये सरकारी नौकरी नहीं देते, है ना। तो इनकी एक योजना चलती है अरुंधति योजना, अरुंधति योजना चलती है दवाइयों के लिए, धन धनवंतरी योजना चलती है दोस्तों, धनवंतरी योजना चलती है। और प्रणाम योजना चलती है कि अगर कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय अगर अपने पेरेंट्स की मदद नहीं कर रहा है तो उसकी ग्रॉस सैलरी का 10% काट के उसको दे दिया जाएगा, माँ बाप के अकाउंट में दे दिया जाएगा। प्रणाम का फुल फॉर्म भी है parent responsibility and norms for accountability and monitoring. तो भाई आसाम इस मामले में बहुत तेज़ी से काम करते हैं। तो यहाँ पर कृतज्ञता इस समय बुजुर्गों के लिए इन्होंने शुरू किया है, बुजुर्गों के लिए बहुत ध्यान देते हैं, तो कृतज्ञता योजना यहाँ पर शुरू की गई है। तो बिल्कुल यहाँ पे आसाम आंसर है। तो आज का सेशन दोस्तों हम लोगों ने करीब 27 क्वेश्चन कवर किए और आज सब लगातार यहाँ पे सेशन चलेगा और हम मैं सैटरडे या संडे को मैराथन करके आपको वीकली भी देने की कोशिश करूँगा और मंथली करंट अफेयर भी कोशिश करूँगा। तो भाई यहाँ पे फटाफट सभी लोग इसे शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। जाने के पहले बस एक विनती है कि इसे शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और अभी से दिन की शुरुआत हमारी अच्छी बन गई है और अब इसके बाद अभी मैथ की क्लास होगी और 11 बजे मेरी क्लास होगी दोस्तों बेस्ट 200 प्लस 6 मंथ करंट अफेयर की, जिसको मैं बिल्कुल बहुत ही रिसर्च करके अनुभव के आधार पे केवल बेस्ट करंट अफेयर लेके चल रहा हूँ, केवल बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम में आने वाले करंट अफेयर लेके चल रहा हूँ। और 4 बजे मेरी बैंकिंग की क्लास आती है, कॉन्सेप्ट की क्लास आती है, जिसमें आज मैं प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग में जो रिसेंट में बदलाव हुए हैं, चेंजेस हुए हैं, जिसके बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं, क्या-क्या बदलाव हुए हैं जो एग्जाम में निश्चित क्वेश्चन बनेगा 4 बजे वाले से। तो भाई बहुत इंपॉर्टेंट मैं examination point of view session लेके चल रहा हूँ, इस समय का करंट अफेयर जहाँ से क्वेश्चन आएंगे ज़्यादा से ज़्यादा, वो मैं सात बजे सुबह लेके चल रहा हूँ आपके लिए। एकदम सुबह सुबह आ जाता हूँ पूरे करंट अफेयर कंटेंट बनाते हुए सुबह उठ करके, और उसके बाद ग्यारह बजे आपके लिए सिक्स मंथ, चार बजे और एक बजे से ढाई बजे तक हमारे exampur ऐप पर आप ज्वाइन जरूर करें, जिसमें मैं ये सभी चीज़ें एक ही जगह प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो बिल्कुल क्लियर है। तो भाई bankpur by exampur चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, भले हम लोग टी शर्ट exampur का पहने। exampur ने अभी एक नई पहल शुरू की है बैंकिंग वर्टिकल में, हम लोगों ने यहाँ पर शुरुआत करी है दोस्तों। तो जैसे आपने exampur को प्यार दिया, वैसे ही bankpur पे हम लोग यहाँ ताबड़तोड़ एग्जाम ओरिएंटेड रिजल्ट दे करके आप का सहयोग मांगते हैं कि भाई इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़िए, ताकि रिजल्ट हम लोग जब दें तो फिर bankpur चैनल पे भी वैसे ही आग लगे जैसे exampur पे लग गया। तो भाई आज का दिन आपका बहुत ही शुभ हो, मंगलमय हो, मंगलकारी हो, जो भी आपने ठाना है वो ज़रूर पूर्ण हो। तो इसी सभी शुभकामनाओं के साथ आपसे विदा लेते हैं। ग्यारह बजे फिर मुलाकात होगी। तो भाई बस इतना ही कहा जाएगा। बिल्कुल अवंतिका, जिया, सभी लोगों को राजा राज धन्यवाद, थैंक्स, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय exampur, कर विजय exampur।
में आपको सेंटेंसेस को बार बार ना पढ़ना पड़े और कुछ शॉर्टकट्स के थ्रू आप सेंटेंसेस को लिंक कर पाओ तो आपका क्वेश्चन आधे टाइम में ही सॉल्व हो जाएगा।
और अगर आप चाहते हैं कि लेटेस्ट डीआई और मिसलेनियस क्वेश्चन अब आपको परेशान ना करें, साथ ही साथ आपकी कैलकुलेशन भी आसानी से हो जाए,
तो आज ही जुड़े अपने परिवार bankpur by exampur से।
तो आज ही जुड़े अपने परिवार bankpur by exampur से।